हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। Brijwasi Vyanjan फ्रॉम मथुरा में आपका स्वागत है। मैं हूं सीमा पांडे।
आज मैं कुकर में चावल की कुरेरी बनाऊंगी और ये बनाना काफ़ी आसान है। इस तरीके से बनी हुई कुरेरी टेस्टी के साथ साथ काफ़ी क्रिस्पी बनती है और सबसे बड़ी खास बात कि ये फटाफट बन जाती है। ज़िंदगी की भागदौड़ में समय का अभाव रहता है तो मैं बहुत ही आसान तरीके से कुकर में कुरेरी बनाऊंगी। कुरेरी को कहीं-कहीं कुडलई भी बोलते हैं। चावल की कुरेरी बनाने के लिए मैंने एक गिलास चावल लिए हैं। मैंने इसको गिलास से मेजर करा है, आप चाहें तो कप से या किसी भी बाउल से कर सकते हैं। ये मैंने सादा चावल लिए हैं। देखिए, जैसे खिचड़ी खीर के लेते हैं हमने उस तरीके से सादा चावल लिए हैं। आप कोई सा भी चावल ले सकते हैं। आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच जीरा लिया है मैंने और ये मैंने दो चम्मच रिफाइंड ऑयल लिया है। अब हम कुडलई बनाना स्टार्ट करते हैं और इसके लिए मैंने सबसे पहले इन चावलों को अच्छे से बीन करके धो लिया है और इनको दो तीन घंटे के लिए धो करके गला दिया है। गलाने से ये हमारी जो कुडली है बहुत अच्छी बनती है। देखिए, अब इन चावलों को करीब दो तीन घंटे हो गए हैं भीगे हुए। अब बनाना स्टार्ट करते हैं। अब मैंने गैस पर कुकर रख दिया है और गैस को ऑन कर दिया है। इसमें हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे और हम चावल उसी तरीके से बनाएंगे जैसे हम चावल बनाते हैं। मैंने एक चम्मच इसमें तेल डाला है। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब मैं इसमें जीरा डाल देती हूँ। अगर आपको मेरा कुडलई बनाने का मेथड अच्छा लगे तो प्लीज़ औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। अब हमारा जीरा गर्म हो गया है, मैं इसमें चावल डाल देती हूँ और इसको एक बार चलाती हूँ और उसके बाद हम इसमें चार गिलास पानी डालेंगे। यानी हमने एक गिलास चावल लिए हैं तो हम चार गुना पानी डालेंगे। एक, दो, तीन और चार, यानी चार गिलास पानी बिल्कुल परफेक्ट है। ना हम ज़्यादा लेंगे और ना ही हम कम लेंगे। अब हम इसको चला करके इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इस तरीके से चला करके मैं कुकर का ढक्कन लगा देती हूँ और एक या दो सीटी आने देते हैं। मैं बहुत ही आसान तरीके से कुडलई बना रही हूँ, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और आप इस तरीके से बना करके इनको साल भर स्टोर कर सकते हैं और जब मन आए आप बना करके खा सकते हैं। मैंने कुछ दिन पहले कुकर में चावल के पापड़ की रेसिपी शेयर की थी, जो काफ़ी पसंद करी आप लोगों ने और मुझे काफ़ी अप्रिशिएट किया। मैं अपने घर में कुकर में कुडलई अक्सर बनाती हूँ और सबको बहुत पसंद आती है और मुझे उम्मीद है आप लोगों को भी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको पसंद आए तो औरों के साथ शेयर कीजिए और अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। अब कुकर में दो सीटी आ गई हैं और हम इसकी गैस को खुद शांत होने देंगे। उसके बाद हम इसको खोलेंगे।
अब हमारे कुकर की गैस शांत हो गई है। मैं इसको खोल देती हूँ। देखिए हमारे चावल पक करके तैयार हो गए हैं। अब हम इनको एक दो बार अच्छे से चला लेंगे स्पून से, इस तरीके से। हमारे चावल अच्छे से पक चुके हैं और यदि आपको ऐसा लग रहा है इसमें चावल दिख रहे हैं तो कोई बात नहीं, चावल तो और भी ज़्यादा कुरेरी में क्रिस्पी लगते हैं। इस तरीके से अब मैं इनको किसी बर्तन में निकाल लेती हूँ। बनाना सभी को आता है, लेकिन समय के अभाव के कारण रेडीमेड खरीदना उनकी मजबूरी होती है। लेकिन आज मैं बहुत ही इजी मेथड से बना रही हूँ। बहुत कम समय में बहुत सारी कुरेरी बन करके तैयार हो जाती हैं। इस तरीके से मैंने सभी चावलों को निकाल लिया है। अब हम इसको एक दो बार चला देंगे चावलों को और उसके बाद हम इसे ठंडा होने देते हैं क्योंकि अभी बहुत गर्म है और उसके बाद हम कुरलाई बनाएंगे। और आप चाहें तो इसमें मनपसंद मसाले भी मिला सकते हैं इस समय, और जीरा भी आप चाहें तो इस समय मिला सकते हैं अगर आप छौंक में डालना नहीं चाहते हैं तो। कुरेरी मैं दो तरीके से बनाऊंगी, एक मशीन से बनाऊंगी और एक मैं पन्नी से बनाऊंगी। मशीन यदि आपके पास नहीं है तो आप पन्नी से भी बना सकते हैं। ये सादा मशीन है, इस तरीके से खुल जाती है और इसके साथ में जालियां भी आती हैं। मैं आपको खोल करके दिखाती हूँ। ये बहुत ही काम की अच्छी मशीन है, अगर आपके पास नहीं हो तो आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। इस तरीके से इसमें जालियां होती हैं और आप चाहें तो छोटी मोटी जिस तरीके की जाली से यूज करना चाहते हैं उस तरीके से बना सकते हैं। मैं ये वाली जाली यूज कर रही हूँ और इस तरीके से लगा करके हम इसे फिट कर देंगे। अब मैं इसको ग्रीसिंग कर दूँगी। ग्रीसिंग करने के बाद मैं इसमें चावल को भर दूँगी अच्छे से। हम इस तरीके से अच्छे से भर देंगे इसमें चावल और भरने के बाद हम इसको फिट कर देंगे मशीन को ऊपर से। अब हम कुरलई बनाना स्टार्ट करते हैं और इसके लिए मैंने एक ट्रे लिया है और उस ट्रे को मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है। और इस तरीके से फटाफट से हमारी कुरेरी बन करके तैयार हो जाती है। देखिए बहुत कम समय में और बहुत सारी बन करके तैयार हो जाती हैं। जिनके पास ये मशीन नहीं है मैं उनके लिए भी दूसरे मेथड से बताती हूँ किस तरीके से बना सकते हैं। इस तरीके से कम समय में और बहुत सारी कुरेरियाँ बन करके तैयार हो जाती हैं। आप बना सकते हैं इस तरीके से। अब मैं दूसरे मेथड से भी बताती हूँ किस तरीके से बनाते हैं। उसके लिए मैंने एक प्लास्टिक ली है इस तरीके से और ये सादा प्लास्टिक है और इसमें हम चावलों को इस तरीके से भरेंगे।
हम बिल्कुल उसी तरीके से भरेंगे जैसे हम मेहंदी की कीप बनाते हैं, हम बिल्कुल उसी तरह से कीप बनाएंगे और इस तरीके से फोल्ड करके देखिए हम इस तरीके से कीप की तरह से तैयार कर लेंगे। और इसमें आप अपनी पसंद के अनुसार छोटा या बड़ा आप छेद कर सकते हैं और इस तरीके से आप बना सकते हैं। आप देख सकते हैं। आप चाहो तो इसमें कई सारे आप सुराख करके छेद करके भी बना सकते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे जाली के बनते हैं उसी तरीके से भी बन करके तैयार हो जाते हैं। इस तरीके से मैंने सभी कुरलइयों को बना लिया है। कुछ मैंने प्लास्टिक से बनाया है, कुछ को मैंने मशीन से बनाया है। और ऊपर से सूखने के बाद हम इनको पलट देंगे और ये करीब तीन चार दिन में या अच्छी धूप निकल रही हो तो दो तीन दिन में सूख करके तैयार हो जाते हैं। और जब ये अच्छे से ड्राई हो जाए तो आप इनको स्टोर कर सकते हैं। देखिए मैं कुछ प्लास्टिक पे भी बना रही हूँ और इस तरीके से बना करके हम तैयार कर लेंगे। मैंने सभी को तैयार कर लिया है। अगर आपको मेथड अच्छा लगे कुडलई बनाने का तो प्लीज़ औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। इस तरीके से मैंने सारी कुडलई बना ली है। आप देख सकते हैं मैंने कुछ हाथ से बनाई है और कुछ मैंने मशीन से बनाई है और कुछ को मैंने ट्रे में बनाया है और कुछ को मैंने प्लास्टिक पे बनाया है। देखिए कितनी अच्छी बनी है। और जब ये ऊपर से थोड़ी सूख जाएंगी उसके बाद मैं इनको पलट दूंगी। अब हमारी कुरैरी सूख करके तैयार हो गई है। देखिए ये कुरैरी मैंने मशीन से बनाई है और इनको मैंने हाथ से बनाया है। देखिए, और ये करीब दो तीन दिन में सूख करके तैयार हो गई हैं। हमारी कुरैरी काफ़ी अच्छी बनी है। अब मैं इनको फ्राई करके दिखाती हूँ आपको। मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है और हमारा तेल गर्म हो गया है। भाप उठ रही है और हमें ध्यान रखना है कि हमें तेज़ तेल गर्म करना है। देखिए मैं इसमें कुरैरी डाल दी है। देखिए कितनी अच्छी बनी है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। इसी तरीके से एक और फ्राई करती हूँ। देखिए कितनी अच्छी बनी है। अब मैं इनको भी निकाल लेती हूँ और मैं जो मैंने हाथ से बनाई है मैं अभी उनको भी फ्राई करके दिखाती हूँ आपको। वो भी बहुत अच्छी बनी है। आप इस तरीके से कुरैरी बना करके चाय के साथ खा सकते हैं या फिर आप हल्की फुल्की भूख में भी खा सकते हैं। आप इस तरीके से बनी हुई कुरेरियों को साल भर तक स्टोर भी कर सकते हैं। इस तरीके से मैंने सभी को फ्राई कर लिया है। हमारी कुरैरी सर्व करने के लिए तैयार है। देखिए काफ़ी अच्छी बनी है और आप चाहें तो इनके ऊपर चाट का मसाला भी डाल सकते हैं, उससे और भी ज़्यादा टेस्टी और चटपटी हो जाती है। इस तरीके से हमारी चावल की कुरैरी काफ़ी अच्छी बनी है। आप इस तरीके से चावल की कुरैरी बनाइए, खाइए और खिलाइए। अपने अनुभव मेरे चैनल बृजवासी व्यंजन में शेयर कीजिए।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।